प्रेमी की हत्या के मामले में उसकी प्रेमी का और दो शातिर बदमाशों को पुलिस ने किया गिरफतार प्रेम प्रसंग में वारदात को दिया गया था नजाम बिहार के सिवान से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है प्रेम प्रसंग में हत्या के मामले में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है शामिल आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया सिवान के भगवानपूर थाना अंतरगत एराजी नगवा में एक युवग की हत्या हुई थी इस मामले में पुलिस ने तुरंत कारवाई करते हुए एक यूवती समेत तेन को गिरफतार कर लिया है पूरा मामला प्रेम प्रसंग का बताया जा रहा है सुमवार की दोपहर एराजी नगवा गाउं में नहर के किनारे फुलवारी में इसी गाउं के अभिशेक नामक युवक की लाश मिली अभिशेक की हत्या की गई थी अभिशेक के बड़े भाई की एक दिन पहले रविवार को ही बारात लोट कर आई थी रविवार की राच से ही अभिशेक लापता था परिजन काफी ढूंडे लेकिन उसका पता नहीं चल सका फिस ओमवार की दो पहर में उसका शव फुलवारी में मिला शव मिलने के बाद ग्रामीन प्रेम प्रसंग की चर्चा करने लगे मौके पर पहुंची पुलिस ने डॉक स्कुईट की टीम बुला कर जाच कराया पुलिस ने इस मामले में तुरंट कारवाई करते हुए एक यूवती समेट तीन लोगों को गिरफतार कर लिया है स्पी शैलेस कुमार सिन्धा ने विग्यप्ती जारी करते हुए बताया कि पूरा मामला प्रेम प्रसंग का है इस हत्या में सनलिप्त एक यूवती और दो यूवक को गिरफतार कर लिया गया है गिरफतार गाओं के ही नंद किशूर प्रसाद का बेटा विने प्रसाद, वीना कुमारी और अवद किशूर प्रसाद का बेटा ओम प्रकाश कुमार है गिरफ्तार आरोपियों के निशान देही की आधार पर हत्या में प्रयुक्त किया गया दो कुलहरी एक मुबाइल और अन्य सामान बरामत किया गया इस संबन में थानाकांड संख्या 427 बटा 23 दर्च की गई है पूरे मामले का खुलासा मुबाइल CTR से हो पाया है पुलिस आगे की कारवाई में जूटी हुई है हलांकि पुलिस जांच में अभी यह सपष्ट नहीं हो सका है कि हत्या लव ट्राइंगल या ओनर किलिंग है थाना ध्यक्ष संजीव कुमार ने बताया कि सभी एंगल पर जांच किया जा रहा है